यहाँ पर सबसे पहले की देखो क्या होता है कि SSA Sejal का जो आप पेपर देते हैं उसमें बहुत सारे पोस्ट होते हैं और उसी में से एक सबसे दमदार और सबसे खुबसूरत पोस्ट है हमारा ASOE.NM यह एक छोटी सी क्लिप इसके बारे में हम लोगों ने शेयर किया था और वो क्लिप जो है धाई लाक से उपर व्यू अरजित कर चुका हैch, छोड़ा सा क्लिप तो जब एक छोड़ा सा क्लिप धाई लाक से उपर का व्यू जा सकता तो वहीं पर बच्चों का बनाने में, एक एक बात मैंने कंसल्ट की है, जो लोग already foreign department में posted है, उनसे भी मैंने इन बातों को confirm किया है, कि क्या जो बात ऐसा सुनने में आता है, क्या वो सही है या वो गलत है, कितनी बाते सही है, कितनी बाते गलत है, क्या जो हम बात करते हैं महीने के 2,3,000,000 रुपया में मैं M.E.A. में हूँ, ठीक है, तो मुझे ऐसा perk मिलता है, 5 star facility मिलती है, health resources में benefit मिलता है, कि उस particular country के सबसे top hospital में, मैं free में अपनी जो है, वो इलाज करा सकता हूँ, अपना अपने family का, मेरे जो बच्चे होंगे उस school में, मतलब जैसे मानो अगर London में posting हुई, तो London के सबसे top school में free में ऐसे सिख्षा मिल सकती है, क्या ये बात में सत्यता है, तो बिलकुल इन सभी बातों को लेकर, जितने भी आपके अमन में 50 तरह के doubt होंगे, वो सभी के सभी मैं आप लोग को clear करूंगा भाई, बहुत मेहनत की है, मैंने आप सभी के लिए, तो आपका भी ये बात फ और M.E.A. का full form क्या होता है, Ministry of External Affairs यानि विदेश मंत्राले, ठीक है, जैसे विदेश जो मंत्री थे हमारे पिछली सुसमाश्वारास थी, जनका निदन हो गया, ठीक है, तो इसके बारे में हमें पूरा complete जानकारी हमें जो है, वो प्राप्त मिलेगा, complete process में आपको इस उसके बारे मैं आपको बताता हूँ, तीन तरह के passport कैसे सबसे पहले हो गया, navy blue color का passport, फिर हो गया white color का और फिर हो गया maroon color का, ठीक है, जो आम जंता होती है, जो आम नागरीक होते हैं, उन्हें मिलता है आपको navy blue color का passport, जिसको हम code भी देते हैं, normal ठीक है, P for passport, public के लिए, ज जो भी भारत के तरफ से जाते हैं, जो representative होते हैं, जो other country में जाके represent करेंगे, जैसे आप विदेश मंत्राले में लगेंगे, तो आपको white मिलेगा, और maroon color का जो passport होता है, ये diplomatic passport होता है, ये official passport है, और ये diplomatic passport, अब ये diplomats कौन होते हैं, diplomats वो होगे, जो भारत सरकार की तरफ से किसी और country में जाते हैं, bilateral meetings के लिए हो गया, जैसे, समझोता के लिए हो गया, military exercises के लिए हो गया, तो वहाँ पर आपको मिलता है diplomatic Indian passport, जैसे आपने ये भी सुना होगा कि हमारे CISF के कुछ जवान गए, और अफगानिस्तान में जाकर वहाँ पर training कर रहे हैं, तो उस समय वो blue कलर के passport से नहीं जाएंगे, white कलर के passport से जाएंगे, official passport होता है, इसलिए साफ लिखा गया, issued to individual representative Indian government, ठीक है, on official businesses, और यहाँ पर issued to Indian development, तो भाई साब ये बहुत powerful post होती है, ASO in MEA लगना, अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है, powerful post in SSE सीजेल, अब यहाँ पर बहुत सारे बातों को लेकर आपके मन में असमंजस होगा, कुछ questions होगे, कि सर कौन से एक्जाम हम qualify करेंगे, कि सर हम ASO in MEA लग सकते हैं, ठीक है, यह विदेश मंत्राले में हमारी entry हो सकती है, power क्या क्या होगा सर, eligibility कितनी होगी, उसके अलावा work profile हो दूसरा होगे है UPC का, अगर आप दो paper को अच्छे तरीके से qualify करते हैं, अच्छे number लेकर आते हैं, सबसे जो top cutoff वाली post होती है, उनके तुरुआ विदेश मंत्राले में entry ले सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे दो exam होगे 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 है, SSE CIGL का, और दूसरा होगे हम EFS SCADR में, Indian Foreign Service में, और वहाँ पर आपकी posting होती है, कौन सा post मिलता है वो भी आगे चलकर हम आपको बताएंगे, वीडियो को लाइक करते रही है, और चैनल को सबस्क्राइब करते रही है, हर जगा पर वीडियो को शेर करते रही है, तो बात करते हैं, सर, SSE CIGL में कौन सा ऐ पर देना होगा, ठीक है, एक-एक बात को यहाँ पर समझेगा अच्छे से, तो सबसे पहले आपको देना होता है, टीर वन, जब आप टीर वन, टीर टू, टीर थ्री दे देते हैं, उसके बाद आपको कोई भी पेपर नहीं देने की अवशकता होती है, ठीक है, उसके बाद नहीं है, कोई भी आपको फिजिकल टेस्ट नहीं है, और यहीं इस पोस्ट की खुबसूरती होती है, इसी कारण लड़कियां जो हैं, वो सबसे ज़ादा इस पोस्ट को पसंद करती है, इसके बाद बात करते हैं, टाइपिंग टेस्ट होता है, और टाइपिंग टेस्ट ज अभी दिखाऊंगा एक चल कर चोटी सी बात आगे एक स्लाइड देखोगे ना आपको मजा आ जाएगा मैं सच बताऊं तो मेरा मानना ये है कि अगर मैं एक वीडियो उससे संबंदित यूट्यूप पर डाल रहा हूं बच्चों को लेकर तो मैं संबून जानकारी उनको दे स है तब दूसरी बात करते हैं पैसे को लेकर तो देखो भारत सरकार में जो नौकरिया होती है ना यहाँ पर जो पैसे आपको मिलते हैं 4600 ग्रेट पे के अनुसार्षे 70,000-80,000 मिलती है पैसा यहाँ तब बरसता है आपके अकाउंट में जब आप विदेश में पोस्टिंग लेते हैं तब आपको महीने के 2-2,3,3,0,000,000 मिलते हैं वो भी हम आगे चल कर डिसकस करेंगे और बात करते हैं सोसल स्टेटस की तो देखो जो बिहार और यूपी के लोग होते हैं उनके लिए मैं बात बताता हूं देखो जैसे मैं भी बिहार का हूँ तो हमारे यहाँ बिहार के लिए अपको देखो जानकारी अबी मैं दूँगा वीडियो के अंदर एक एक बात बताऊंगा मैं आपको कि आपके सच में वैल्यू क्या है आपका सिर्फ वैल्यू भारत के अंदर नहीं भारत के बाहर भी है पूरी दुनिया आपकी कदर करेगी सभी बातों को चाहिए आपने जो है ओनर्स किया है या फिर आपने बीए किया कोई बिबतलब ग्राजुएट होनी चाहिए सिंपल सी बात है और एज की बात करें तो तीस साल तक की आपकी उमर होनी चाहिए तीस साल के अलवा भी रिलाक्सेशन मिलता है वो अलग-अलग कैटेगरी में होते हैं जैसे सी कैटेगरी को अलग मिला सी को रिलाक्सेशन मिलता है इसके अलवा ओभी सी को एज का रिलाक्सेशन मिलता है तो ये सबी जो हो गए आपको एज रिलाक्सेशन मिलते हैं जिसके बारे में अभी कभी डीटेल में बताऊंगा, ठीक है, चलो, बात करते हैं जो पावर के बारे में, तो पावर को मैं आपको ये दो फोटो के माधिम से दर्शाना चाहता हूँ, क्या होता है, कि जैसे आपने देखा होगा, एक शब्द सुना होगा, आपने दूतावास, यान में इंबसी, सुना है न आपने, अभी इंबसी का सब्द में आपको समझाता हूँ, कि इंबसी का मतलब क्या होता है, ये जो दिख रहा है न फोटो, ये जो बिल्डिंग दिख रही है, ये इंबसी है, और ये किसकी इंबसी है, तो ये भारत की इंबसी है, इंडियन इंब और दिल्ली में कभी आप अगर घुमने चले जाएंगे नॉर्थ ब्लॉक के साइड में आपको, तो आपको हर country का embassy दिखेगा, आपको यहाँ पर एक तरीके से मैं बोलो तो China का embassy दिखेगा, अमेरिका का embassy दिखेगा, आपको Russia का embassy दिखेगा, ठीक है, तो हर country का embassy होता है, अगर जोना था, कि अफगानिस्तान में जो है, पूरी की पूरी सरकार भाग गई, और वहाँ पर जो है, वहाँ के जो आतंकवादी संगठन है, उनका पूरा कबजा हो गया, अब ऐसे केस में क्या हुआ, रातो रात तकता पल्टा, अब रात तकता पल्टा, तो अफगानि एरलिफ्ट की मुवी भी देखी होगी, अक्षे कुमार की, वहाँ पर भी मुवी में ये दिखाने की कुशिश की गई है, कि एरलिफ्ट के माद्यम से उस कंट्री में रह रहे भारत के सभी लोगों को भारत में लेकर आया गया, तो भाई, ऐसे तो होता नहीं ना, कि मैं आ भारत के रह रहे लोग जा कर वहाँ पर संपर करें, जो भी उनको समझ सा हैं, वो यहाँ पर बता सकें, ठीक है, और उसी तरीके से ये पूरे के पूरे डेटा को रेकॉर्ड करते हैं, और इस तरीके से बारत को मदद करते हैं, एक्जामपल के तो पर माल लीजे कि मैं फस works होते हैं ठीक है जब कोई country से भी आपके इंडिया से भी जाता है या कोई NRI आ रहा होता है तो सारा का सारा जो work होता है वो आपके अपने country के embassy में होता है तो हर country में भारत की एक embassy है जैसे USA में ये हो गया उसी तरीके से चाइना में काम भी embassy हो गई ठीक है और इस embassy में आपकी posting होती है आप बोलते ना सर विदेश मंत्राले में जाएंगे तो कहां काम करेंगे अगर लंदन चले गए तो कहां पर काम करेंगे तो ये जो building होते हैं जो embassy होती है इसी के अंडर में आपको काम करना होता है इसमें low level से लेकर high level तक सभी offices होते हैं जो आपकी साहता करते हैं और एक बढ़ियां तरीके से आप एक country के अंदर एक country run कर रहे होते हो इसलिए embassy को एक और बात भी कहा जाता है country within a country और एक बात को हमेशा ध्यान रखना embassy की जो power होते हैं बहुत जादा होते हैं उस देश के उपर attack हो सकता है लेकिन कभी embassy के उपर attack नहीं हो सकता अगर embassy के उपर attack हुआ इसका मतलब सीधा है कि आपने उस nation के उपर attack किया है अभी आपने देखा भी होगा कि इसराइल के embassy के उपर attack हुआ था फिर इसराइल ने उस country का क्या हाल किया था ठीक है आप किसी के embassy के उपर अगर attack कर रहे हैं इसका मतलब आप उस nation के उपर attack कर रहे हैं यानि सबसे सुरक्षित अगर उस country में कुछ है तो उसकी embassy है और वो सीधा का सीधा एक country को represent करती है और जब आप इसके अंदर काम कर रहे होते तो सोचिए कि आप एक भारत सरकार के तरफ से भेजे गए एक राजदूत है जो पूरे के पूरे भारत वर्ष को represent कर रहा है इसलिए मैं कहारा हूँ कि इसका जो power है और इसका जो social status है वो अपने आप में बहुत बड़ा है बहुत महान है ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं आपर work profile के बारे में कि चलो भाईया इस building में चले गए काम कर रहे हैं लेकिन काम कर क्या रहे हैं क्या काम हमें मिला है तो वहाँ पर जाने के बाद कम से कम 10-15 तरह के काम होते हैं जो normally official on record है लेकिन मैंने यहाँ पर फिलाल तरीके के तीन काम लिखे हुए जैसे मानों यहाँ पर आपने IFS officer सुना है सिर्फ ना की बाहर की बात कर रहा हैं मिंडिया की भी बात कर रहा है IFS officer कैसे आते हैं यूपेसी से यूपेसी आप देते हैं तो IPS बनते हैं IS बनते हैं और एक और होता है IFS Indian Foreign Service और Indian Foreign Service के जो assistant होते हैं वो सीदे की सीदे किस से जाते हैं SACC serial से यानि अगर आप UPC qualify करेंगे तो आप IFS officer बनेंगे और अगर आप UPC qualify नहीं कर रहें SACC से जा रहे हैं तो आप उनके assistant बनेंगे दीरे दीरे आपका promotion होने के बाद भी आई आप भी जो है IFS cadre में आ जाते हैं दोस्तों 1000 प्लस लाइफ कर दो बहुत बड़ी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ इसलिए मैंने कहा कि मुझे टोटल दो दिन लगे हैं और तालिस घंटे तब जाकर ये PPT बनी है अलग-अलग लोगों से मैंने संपर किया है जो अल्रेडी कोई बगदाद में पोस्टेड है वहाँ से उनसे मैंने बात की Facebook के माद्यम से अल्रेडी जो है डेली में कोई पोस्टेड है तो उनसे मेरी बात हुई है तब जाकर एक complete जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ ताकि एक सही जानकारी मैं आपको दे सकूँ और ये एक अलग आपके अंदर पैदा कर रही कि नहीं आर अब तो मुझे भी करना है आज बहुतों का सपना में बना देने वाला हूँ यहाँ पर कि आप चैनित कर लोगे कि हाँ भाई हम भी ASOE in M.E.A. लगेंगे देख लेना बस आज यहाँ सर दिखा रहे हैं और अब मेरे माइन में ये पिक्चर जा रहा है यह M.O.U. शब्द अगर आप Current Affair पढ़ते होंगे तो आपने पढ़ा होगा Memorandum of Understanding ठीक है क्या होता है कि जैसे मानो यहाँ पर आपने बहुत बार ऐसा भी सुना होगा कि यार इंडिया का समझोता हुआ है रशिया के साथ कि हम तुमको इतने weapons देंगे तुम हमें इतने weapons दोगे ठीक है तो ऐसा नहीं होता है कि मोदी जी जा के खुद जो है अवला मिदिर पुत्तिन के साथ बैठके और बात कर लेंगे हां भीया देखो हम तुमको दस ब्रहमोज दे रहे हैं तुम हमको इतना ये देना वो देना ऐसे नहीं होता एक Memorandum of Understanding जब बनता है तो उस Country में जो हमारे Diplomats होते हैं वो पूरे के पूरे यहां पर सहयोग करते हैं उनके सहायता से ही कोई भी चीज़ है वो लेंदेन होती है यहां पर ठीक है तो वो असिस्ट करते हैं सबसे पहले IFS Officer को इसके अलावा Filing Work जो MOUs का होता है उनमें सबसे जादा जो रोल होता है वो ASOs का होता है M.E.A. विदेश मंतराले वालों का सबसे जादा हंस्तचेप होता है इसके लवा आपने और भी बहुत सारे cases देखे होंगे जैसे सुशमा स्वराज को किसे ने Twitter पर टाक कर दिया कि हम दुबई में काम करने आये थे और 5 साल हो गया हमको बंदग बना के रख लिया गया है प्लीज हमारी सहायता करिए और ऐसे से वीडियो सुशमा स्वराज के पास आते थे वो तुरंत विदेश मंत्राले को वहाँ पर सूचित करती थी और वहाँ पर उस विक्ति को फिर वहाँ से छुड़ाया जाता था कानूनी प्रकरिया करके ठीक है जैसे आपके विजयमालय हो गए वो भाग गए या कोई और नीरमवोदी भाग गए यहाँ पर तो फिर उसके बाद उसकी जिम्मेदारी जो होती है वो विदेश मंत्राले की हो जाती है और सारा ट्रैक रेकॉर्ड सब कुछ जो है वो वही मोनिटर कर रहे होते है इसके अलावा यहाँ पर आपने देखा इंटरनाशनल कोडिनेशन यह बहुत जरूरी है जैसे मानो यहाँ का अगर कोई भी स्टेट का सीम हो गया या किसी हमारे जो पीम हो गया वो अगर किसी कंट्री में जा रहे हैं तो उनके साथ जो है मने मानो की अगर मैं एक तरीके से बोलू यहाँ पर की पाकिस्तान के जैसे मान लो की यहाँ पर इमरान खान हो गया और उनके साथ मीटिंग करानी है किनकी मोदी जी की मीटिंग करानी है तो जो coordination होगा, coordination कैसे हो गया, कोई ऐसी country है जहांपर वो हिंदी नहीं बोलतے और हम है जो हिंदी बोलते हैं, तो coordination कराने के लिए जो है वहाँ पर उस तरीके से इस्तेमाल जो है, वहाँ पर जो सहयोग है, वो सहयोग हमारे विदेश मंत्राले की पूरी की पूरी टीम करती है जो translator हो गया है जो वहाँ पर official paperwork हो गया everything जो भी होता है वहीं विदेश मंतराले के बिल्लिंग से वहीं विदेश मंतराले के department से होता है ठीक है और जो last हो गया वो हो गया NRI का जिसके बारे में आप जानते है ठीक है बाई चलो medical issue नहीं है और एक और फायदा मैं आपको बता द आँ ऐसी जानकारी नहीं मिलेगी आप वीडियो को शेर करेंगे तभी मुझे motivation आएगा तभी मैं और ऐसी वीडियो आप लगों के लिए YouTube पर लेकर आऊंगा और आप लोगों के एक एक सेकेंड की value आपको दोंगा मैं तो वीडियो को शेर करिए दोस्त हर जगा पर शेर कर यह ताकि हर किसी का benefit और मुझे भी motivation मिले कि मैं आप लोगों के लिए कुछ नया कर सकूँ ठीक है इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पर training के लिए तो देखो आप लोगों की training कहां पर होती है training जो होती है वो आपको JNU में होती है जैसा कि आपने सुना होगा कनिया कुमार के नाम से भी JNU काफी famous हो गया था और बाकी यहाँ पर JNU में आए दिन प्रोटेस्ट भी चलते रहता है यह भी आप जानते है और यहाँ से बहुत बड़े बड़े pass out भूए है तो यहीं पर एक block है FSI वहीं पर आपकी training चल रही होती है इसमें किसकी किसकी training चलती है यह बात जान लीजे लबासना तो आप सब जानते हैं कि UPSC का जब training होता है वो लबासना में होता है लेकिन वहां से जब लोग अलग-अलग cadre के बाद आते हैं तो जो IFS officers हो गए हैं उनकी भी training इसी जाते हैं ASO in MEA उनकी भी जो आपको training हो गई वो इसी building में होती है इसके अला इसी 30 दिंग के अंदर आपको हर एक बात का जो है जानकारी दिया जाता है ठीक है बच्चा पूछ रहे है कि sir आपका नाम क्या है हमारा नाम आधित्यर इंजन है ठीक है और training में मुख्यता किन बातों के उपर focus किया जाता है ठीक है तो training में ये सभी बातों के उपर focus किया वीजा से संबंदित जोड़ी जानकारी पासपोर्ट से संबंदित की कौन सा नकली है कौन सा असली है ठीक है किसी का पासपोर्ट बनाना है वीजा बनाना है किसी और country का तो सभी जो है वहीं पर विभाग में होते हैं इसके अलबा कुछ आपको MEA के एड्मिनिस्ट्रेशन यह सभी बाते मैंने यहाँ पर लिख रखा हैरें ट्रेट से संबंदित को जानकारी हो गई तो यह सभी के उपर आपको जो है दो दो दिन, तीन, तीन तीन करके आपका जो जो ट्रेणिंग होता है 30 दिन पूरा किया जाता है और इन सभी चीज़ों के बारे में आपको जान मिरातन में देख लेंगे, ठीक है, तो जैसे कि मैंने बताया था कि CBI में क्या होता है कि आपको बंदूग चलाना सिखाते हैं, ठीक है आपको जो है नार्कोटिक्स के बारे में पूरा का पूरा बताते हैं, ड्रक्स के बारे में यहां पर 30 days कह रहा हूँ क्योंकि 30 दिन के अंदर इसकी training खतम हो जाती है 30 दिन के अंदर training खतम और एक और बात बता दे अगर SSE CGL में सबसे पहले किसी post की joining आती है तो वो इसकी आती है example मैं आपको दे रहा हूँ 2017 CGL का जब result आया था तो result के एक महीने के बाद यहां पर joining letter आ गया था, training का letter आ गया था कि भाईया पहुँच जाए जेनियो अपना बोरिया बिस्तर लेकर वहां पर आपकी training सुरू हो जाएगी लेकिन अगर वहीं हम excise inspector की बात करें तो यह जो excise inspector है अभी इनका जो joining आया है वो पिछले 2021 के December में आया है तो सबसे fast अगर किसी की joining आती है तो विदेश मंत्राले की आती है ASO in MEA की और सबसे late अगर किसी का आता है तो वह excise inspector होता है इस बातों को भी ध्यान रखेंगे मतलब जब तक एक excise inspector का person join करेगा तब तक एक साल की जो salary है या एक साल का जो promotion growth है वो आपको विदेश मंत्राले से मिल जाता है जो सबसे important बात होती है वो है posting के बारे में posting के बारे में बहुत बच्चे जो होते हैं सोच रहोते हैं अरे यह इसे कईसे हमको क्या सबसे पहले तो यहां पर अगर आप भारत में सेवा देना चाहते हो तो आप भारत में M.E.A. office दिल्ली में काम कर सकते हो ठीक है जब आप दो साल तीन साल जब आप काम कर लेते हैं जब आपकी थोड़ी सी seniority हो जाती है उसके बाद यूँ समझ लीज़े जैसे आप game खिलते हैं एक level को cross किया तो दूसरा level आपके लिए खुल जाता है सेम तरीके से जब आप दो साल तीन साल यहां पर काम कर लेते हैं दिल्ली में रहकर तो उसके बाद आपको विदेश जाने के रास्ते खुल जाते हैं कोई पंजाब का है कोई हर्याना का है कोई उत्राखंड का हो गया तो आपके अलग-अलग स्टेट में भी रीजनल ओफिस होते हैं पास्पोर्ट ओफिस और स्पार्ट पुस और आप वर्क कर सकते हैं ठीक है तो यह तो हो गया हमारा इंडिया का बात नेक्स्ट बात करते हैं फॉरेंग पोस्टिंग के बारे में फॉरेंग में कितने तरह के पोस्टिंग होते हैं यहां पर देखो छोटे से स्लाइड के मादम से बताया है ठीक है भाई चलो foreign posting में क्या होगा, देखो कितने तरह की countries होती है एक होता है A star country, दूसरा होता है A फिर होता है B country, फिर होता है C country, फिर होता है C star और इसके बाद भी एक और country होती है इसके बारे में संपून जानकारी मुझे उस भाई से मिली जो already बगदाद में हैं और जो already ASO in MEA है उन्होंने पूरी की पूरी जानकारी दी उन्होंने का कि भाई ऐसे नहीं होता है कि तुम जो है सीधा का सीधा लंदन चले जाओगे काम करने एक प्रोसीजर होता है प्रोटोकॉल होता है, प्रोटोकॉल क्या होता है जैसे मानो सबसे पहले मैं ASO in MEA लगा ASO in MEA लगने के बाद क्या हुआ कि मैंने 2-3 साल भारत सरकार में सिवाई दी दिल्ली में जो है मेरा पूरा का पूरा काम चला उसके बाद हमारे लिए options बाहर जाने के खुल जाते हैं बाहर जाने के कितने options हैं तो एक तरीके से यू समझे लो 60 countries हैं लेकिन सुरू में जो हमारे पास option आता है वो 30 country का आता है उस 30 country में हमें अपना form fill up करना होता है फिर पूरा का पूरा paperwork होता है और paperwork होने के बाद तब वो पहुंच जाता है आपके office में और finally कुछ महीने के अंदर आपके पास आ जाता है कि हाँ आपको ये country मिला है अगर मानिये कि आपको पाकिस्तान मिल गया और आपको पाकिस्तान नहीं जाना है तो आप जाने के लिए बात दे नहीं है क्योंकि यार देखो जब आप posting के लिए foreign में apply कर रहे होते हो तो बहुत सारे paperwork होते है अब भारत सरकार ने इतना paperwork किया और आपने जटके बर में उनका दिल तोड़ दिया कहा कि नहीं भी हम तो जाएंगे ही नहीं तो इसलिए आपको कुछ महिने के लिए ban किया जाता है लेकिन उसके बाद फिर options फिर कुसे खुल जाते है अब बात करते हैं यह जो countries है coding है इस code में किस किस तरह के country आते हैं जैसे A star हो गया A star में New York हो गया, London हो गया जितने बड़े बड़े शहर हो गया, बड़े बड़ी countries हो गई वो सभी के सभी A star में आती है ठीक है, दोस्तों वीडियो को like कर दो, मैं बार बार कह रहा हूँ सभी के सभी वीडियो को share करो, like करो channel को subscribe करो, ठीक है वीडियो को हर जगा पे share कर दो, 1000 प्लस live चाहिए दोस्तों, बहुत important और बहुत सही content हम आपको दे रहे है ठीक है, इसलिए इस content के दम पे एक motivation मुझे मिले इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि हर जगा वीडियो को share कर ये, like कर ये ठीक है, उसके बाद बात करते हैं, जैसे ये हो गया हमारा यहाँ पर आता है, लंदन जैसा आपका country हो गया, ठीक है फिर बात करते हैं यहाँ पर B, B नंबर में जैसे बिजिंग, बिजिंग कहा है, चाइना में है जिसकी मैंने आपको फोटो भी दिखाई थी यहाँ पर और जिसका मैंने कहा भी था कि देखो यह बिजिंग है यह आपका B code country होगा, बिजिंग कहा गया, चाइना में यह आपका भारत का embassy है वहाँ पर जैसे Bangkok का भी आपने नाम सुना है तो Bangkok भी किस में आता है, तो B country में आता है C हो गया आपका Moscow, Moscow कहा है बताओ, रश्या में तो Moscow जो है, अगर आपको है तो आपको C country के लिए apply करना पड़ेगा, next हो गया आपका C star और इसको star क्यू दिया गया है, इसको कभी-कभी hard countries भी कहा जाता है, जैसे आपका Islamabad, Islamabad का मतलब यू समझ लो, Pakistan, ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ कि यहाँ पर posting के procedures क्या-क्या होगे, जैसे मानो मैंने foreign posting के लिए apply किया, तो शुरू-शुरू में जो हमें starting मिलती है, वो हमें C plus star country से मिलता है, C star country से मिलता है, जैसे अफगानिस्तान हो पाकिस्तान हो गया, ठीक है, बगदाद हो गया, इन countries में posting होती है, जैसे जैसे seniority develop होते जाती है, या जैसे जैसे आपका थोड़ा-थोड़ा work experience बढ़ते जाता है, फिर आपको C star के बाद C दिया जाता है, C के बाद B होता है, B के बाद A होता है, यह के बाद A star होता है, और इस तरीके से इस order में आपकी posting होते जाती है, यानि अगर यूँ सोच ले कि पहले posting में हमको London transfer मिल जाएगा, तो ऐसा possible नहीं है, एक आदा exceptional case होते हैं, जिसमें अगर आपका किसी के साथ कोई पहुँच है, नेता के साथ, तो आप अपनी posting इन में किसी country में करवा सकते हैं, अनेता आपको जो general protocol है, procedure है, आपको उसी तरीके से follow करना पड़ेगा, और उसी तरीके से आपकी posting होती है, ठीक है, next बात करते हैं, salary के बारे में, तो जो salary है, वो इंडिया में आपको 70 प्लस के करी में मिलता है, लेकिन जैसे आप इंडिया से बाहर जाते हैं, किसी और country में जाते हैं, जैसे मानो की कोई बगदाद में है, या यू समझ लो कोई लंदन में है, या कोई आपका जर्मनी में है, तो उसकी salary कितनी होगी, क्या उसको 70,000 रुपया ही मिलेगा, तो ऐसा नहीं है, देखो क्या होता है, कि salary जो decide होती है, वो currency के power के उपर decide होती है, example के तोर पर यू समझ लो, कि अगर भारत में ये salary 70,000 है, तो विदेश में यही salary जाकर उनके according कितना हो जाएगा, वहाँ के खर्च के according वहाँ के महंगाई के according सभी चीजों को calculate किया जाता है, कि यहाँ पर अगर हम जो house allowance है, 8,000 रुपया किराया दे रहे हैं, तो क्या वहाँ पर अगर कोई flat लेगा, तो क्या 8,000 में निपड जाएगा, इन सभी चीजों को calculate करते हुए, जो आपका approximate Indian currency में convert करने के बाद जो salary आती है, वो 2-3 लाख रुपया आती है, किसी किसी country में 2 लाख है, किसी में 2 लाख है, किसी में 3 लाख है, तो foreign posting में Indian currency के हिसाब से आपको 2-3 लाख रुपया मिल जाता है महीने के, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है, इसमें आराम से जो है, आप 1,5 लाख रुपया खर्चा करके, बाकी पूरा का पूरा आप सेफ कर सकते हैं, अपने घर बेज सकते हैं, कोई भी काम आप कर सकते हैं, इसलिए सबसे लुक्रेटिव और प्रॉफिटेवल जो पोस्ट होता है, वो M.E.O. कहा जाता है, जिसमें सबसे जादा सैलरी होता है, इसके अलावा दोस्तों ये बात समझो, ये जो पर्क्स है, ये अपने आप में बहुत बड़ा बात है, अगर मैं बोलू ना कि मुझे मोटिवेशन कैसे मिलेगा, जाहिर सी बात है, इंसानी फित्रत है, किसी को भी motivation मिलता है तो पैसे से मिलता है किसी को भी motivation मिलता है तो एक तरीके से उसके benefits से जो उससे फायदे हैं जैसे मानो मैंने आपको कहा दो mobile है एक Redmi हो गया और एक Nokia हो गया और मैंने कहा कि आप इसमें कौन साल हो गया तो आप क्या देखते हो, features देखते हो तो उसमें आप किसको सबसे पहले नमबर परस्तान देंगे वो कब देते हैं जब आप अपना देखते हैं कि हाँ भाई इससे संबंदित क्या-क्या फायदे हो सकते हैं ठीक है कोई अगर मानो घूमना चाहता है तो अलग-अलग countries में तो वो ज़्यादा salary होती है जैसा कि मैंने बताया दो लाग से तीन लाग रुपए के करीब में ठीक है इसके बाद best amenities best amenities के बारे में थोड़ा सा जानकारी देता हूँ जिसमें मैंने health और education लिखा है जैसे मानो आप भारत में 70,000 रुपए महीना कमा रहे हो ठीक है आप बिमार पड़ गए आपको क्या होगा कि खर्चा कराने कराने में ही इलाज कराने कराने में ही आपके पूरी की पूरी salary चली जाएगी या आपके बच्चे थोड़े थोड़े बड़े हो रहे हैं आप उनको सबसे top school में रख रहे हूए महेंगाई के जमाना इतना महीने के 10-10,000 रुपय आपका महीने का फीस लग रहा है लेकिन अगर आप ASO in M.E.A. लगते हैं तो ये दो चीजे जो हैं आपकी भारत सरकार देती है यानि आप बिमार हुए या आपके परिवार में कोई भी बिमार हुआ तो उस country के सबसे उच्छ स्पताल में आप फ्री में इलाज करवा सकते हैं कोई रुपया नहीं लगेगा और उस country के सबसे टॉप स्कूल में बारहवी तक 12 तक आप अपने बच्चे की फ्री में पढ़ाई करवा सकते हैं उसका पूरा का पूरा जिम्मा कौन उठाता है भारत सरकार उठाती है ठीक है कौन उठाता है भारत सरकार उठाती है नेक्स्ट बात करते हैं फाइफ स्टार अकॉमडेशन फाइफ स्टार अकॉमडेशन क्या है जैसे मानो मुझे पोस्टिंग मिले कहाँ पर जर्मनी में और जर्मनी में गया तो मुझे वहाँ पर कोई एक house मिला ही नहीं सरकार के तरफ से रहने के लिए कहीं पर कोई अभी quarter available ही नहीं है तो क्या होगा मैं वहाँ के किसी भी five star hotel में रह सकता हूँ और जितना भी खर्चा हैगा वो पूरा का पूरा खर्चा कौन देगा तो भारत सरकार देगी यानि जब तक हमें यहाँ पर quarter नहीं मिलता है तब तक five star accommodation मिलता है और यह किस के तरफ से होता है तो भारत सरकार के तरफ से मिलता है यहाँ पर नेक्स्ट बात करें तो fixed time job होता है बहुत important जैसे नौ बज़े से लेकर साड़े पांच बज़े तक दस से साड़े पांच भी कश रखते हो यह fixed time job है अब बोलोगे सर क्यों fixed time job के बारे में इसमें ज़्यादा pressure दे रहे हैं क्योंकि बहुत मेरे भाई ऐसे होते हैं जो UPSC की तैयारी करना चाहते हैं या अलग-अलग परिशाओं की तैयारी करने में एक्शुक होते हैं उनके लिए क्या होता है कि यार एक ऐसा job हो कि शाम के बाद आओ घर पे तो phone ना है office का कि भाई तुमने ये file क्यों अदूरा छोड़ दिया तुमने वो क्यों छोड़ दिया तो इसमें ये फायदा है कि fixed time की job है घर पे आने के बाद आपको tension नहीं है क्या हुआ office में क्या नहीं हुआ आप आनाम से relax होकर आगे UPC की तैयारी कर सकते हैं या किसी भी exam की या कोई और अपना काम कर सकते हैं तो ये बहुत फायदे मंद होता है next बात करें यहाँ पर तो white passport ये white passport का है न भाई बहुत महतोब है यहाँ पर जैसे कि मैंने शुरू में ही वीडियो के बताया था कि तीन तरह के passport होते है blue color का navy blue हो गया white हो गया और maroon हो गया और ये जो passport है न यहीं एक तरीके से बोले हिंदी में तो आपकी जो आउकात है वो बताती है कि आप सच में कितना value रखते हैं किसी country के लिए individual कितनी personality आपकी value होती है जैसे मानो यहाँ पर blue passport हो गया ये पूरे भारत में हर वेक्ती के पास है किसी के पास कोई भी बनवा सकता है white passport हर किसी के बस की बात नहीं होती उन्ही को मिलता है जो भारत सरकार के officials होते हैं इसे लिखा गया official Indian passport issued to individuals representing Indian government on official businesses और जो तीसरा हो गया maroon हो गया जब कोई नेता या कोई बड़े officers होते हैं जो diplomats होते हैं जो वो किसी meeting के लिए जाते हैं किसी country में तो वो उनको मिलता है तो यह जो passport है यहीं आपके लिए बहुत बड़ी बात है example मैं आपको देना चाहूंगा अगर सारु खान जा रहे हैं और मैं एक ASO M.E. हूँ तो जैसे सारु खान अगर गए तो उनको भाईसा पूरी checking चलती है आपने पता भी है बहुत ऐसे countries होते हैं पूरा बढ़ियां तरीके से checking करेंगे कपड़े हटा अटा के लेकिन अगर मेरे पास यह passport है तो किसी की capacity नहीं है कि कोई हमें हाथ तक भी लगा के दिखा सके क्योंकि यह passport का मतलब मैं इस country को represent कर रहा हूँ मैं आपने आपको represent नहीं कर रहा यह पूरा का पूरा देश मेरे से संबोधीत हो रहा है और आप मुझे हाथ लगा रहे हैं उसका मतलब आप मेरे nation के उपर ठीक है नेक्स बात करते है आपर promotions के बारे में कि promotion जो है वो कैसे मिलता है तो promotion के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं promotion के बारे में सबसे पहले जानिए तो सबसे पहले अगर आप SIGAL qualify करते हैं तो SIGAL से आप लगते हैं Assistent Section Officer ASO-ne-M.E.A. और ASO point M.E.A के बाद क्या होता है कि क्या वहीं पर हमारी कहानी खतम हो जाती है क्या उसके आगे हमें कोई paper नहीं देना होता है इसा नहीं है उसके आगे भी paper देना होता है और भी बहुत सारी बाते होते हैं जैसे अगर आप कोई paper नहीं देना जाते तो 12-13 साल के अंदर ध्यान से मेरी बात को समझेगा 12-13 साल के अंदर आपका promotion हो जाता है section officer पे ठीक है लेकिन अगर आप departmental exam देते हैं तो departmental exam में क्या होता है कि department में भी जाने के बाद exam होता है आप किसी कोई ऐसा person होगा जो selected होगा आप उनसे पूछना ठीक है वो खुद आपको बताएंगे कि चाहे वो स्टैनो है या फिर tax assistant है तो ये सभी लोग जो होता है ना अगर मानो कोई बंदा tax assistant है तो वो departmental exam दे दे कर दे दे कर income tax में जा सकता है उसी तरीके से assistant section officer जो है वो departmental exam दे कर 4-5 साल के अंदर promotion लेकर section officer बन सकते हैं और फिर उसके बाद section officer से 9-10 साल के बाद आपका promotion होगा तो आप under secretary बनोगे और under secretary आप SSE के माधम से आओगे और अगर आप UPSC के लिए prepare कर रहे हो तो आपकी जो direct posting होती है वो under secretary के ही होती है इसलिए मैंने लिखा IFS cadre UPSC निकालोगे तो यहां से आपकी promotion से start होगे और SSE निकालोगे तो सबसे पहले ISO बनोगे फिर promotion होकर section officer फिर promotion होकर under secretary फिर under secretary के बाद deputy director और फिर deputy director के बाद director इसके बाद भी post होते हैं लेकिन वहां तक SSE candidate नहीं पहुच पाते हैं ठीक है तो बताओ मुझे यहां पर एक बार comment section में कि कैसा लगा आज का आपको MEA का वीडियो क्या आप आज से कसम खा रहे हैं क्या आज से pledge ले रहे हैं कि भाई बनना तो अब MEA officer ही है